कुछ से शूर्शर्टर चल रहा है कुछ mak salty यहीख बुटा चाहे मैं बहुत कॉमन प्रॉब्लेम होता है छालो नहीं मेरे सीजन या उकेजन भी ज़ादा होते हैं तो हमें बाहर का खाना भी होता है या तो गर्मी की वज़़े से ह talk पानी वगर भी पिते हैं तो उसकी वज़़ से food और पानी की वज़़े से भी diarrhea का infection लग सकता है तो summer, और सीजन में हमें पता है कि हमें अपनी बॉड़ी को हैड्रेट रखना चाहिए पानी है लिमू शर्बत है वो सब ज्यादा पिना चाहिए और हुमीपिनिक दवाई है जो सबसे ज्यादा जो में जीतना पानी वह उसमें दस गोली और जो पानी तैयार हो रहें यह 2-2 गन्त पे एक 1 चमच पानी पिते रहो जो दवाईय में यूज़ करता हूँ, उसमें सबसे पली दवाईय है, पोडोफाइलम पोडोफाइलम में समर डायरिया में नहीं, वैसे भी कोई डायरिया होते है, उसमें बहुत फ्रिकॉंटली यूज़ करता हूँ तो फोडोफेलम के सिंटम्स क्या है तो आपको याद रखने के लिए 5P हम जब पढ़ाई करते थे तो मैं बताया जाता था कि 5P याद रखना है 5P मतलब क्या है प्रोफ्यूज प्यूट्रीड मतलब बहुत स्मेल्स वाला ही पेइनलेस पोलीक्रोमिक मतलब ज्यादा कलर वाले होते हैं और प्रोलेप्स ऑप्रेक्टम तो जो वाटरी डायरिया हो प्रोफ्यूज डायरिया हो साथ में स्मेल ज्यादा आती हो वैसे डायरिय में आप पोड़ोफैलम सबसे पहले सोच सकते हैं और पोड़ोफैलम है वो लिवर रेमेडी भी है तो पेट की तकलिपों में बहुत अच्छे से यूज होने वाली यह दवाई है सेकंड दवाई मैं बताओगा ब्राइनिया हम मानते हैं कि ब्राइनिया यूजरी कॉंश्टिपेशन में जो ड्राइनेस की वज़े से जो कॉंश्टिपेशन होता है उसमें यूज होता है लेकिन ब्राइनिया समर्ड एरिया की भी मेडिसीन है और हमें पता है कि कई बार बहुत होती है और ड्राइनेस की वाज़े से पिशंट बहुत ज्यादा पानी एक साथ पी लेता है तब अब ब्राइणिया सोच सकते हैं चाइना चाइना भी 30 प्रटीपोटेंसी में यूज करता हूं और चाहिना में हमें पता है कि वीकनेस जादा होते हैं ड्राइरिया के बाद बहुत सारी वीकनेस आजाती है पेट गैस से बरा हुआ रहता है या तो पेशन को ऐसा फिलो कि मुझे डखार आ जाए या तो गैस नीचे से पास हो जाए तो वह अच्छा है मेरे लिए तो वीकनेस के साथ जब डैरिया हो और समर में हो तो आप चाहिना और साथ में गैस्टिक प्रॉब्लेम और दो दोवई में एक साथ बताता हूं क्रोटोंटी और गंबोजिया यह दोनों मेडिसीन में ऐसा ही कि सदन गशिंग होता है मतलब प खास करके गंबोजिया ओलेज पेशेंट में जब इस तरह के डैरिया होता है समर डैरिया हो ओलेज पेशेंट हो और एक साथ स्टूल पास हो जाए उसमें गंबोजिया यूज कर सकते हो और क्रोटोंटी क्रोटोंटी में कुछ भी थोड़ा भी कुछ खाना खाया याद पा उसमें श्टूल जाने के बाद भी constant urging रहता है और burning भी रहता है क्रोटण टीग में skin disease में भी अच्छे से युज़ करता हूं skin disease में eczema जहां बहुत खुझली होती है उसमें भी क्रोटण टीग बहुत अच्छे से युज़ होने वाली दवाई है बख्की दवाई है केंफर वेरेट रमाल यह दोनों दवाई आप देखोगे तो डीसेंट कॉलेरा की मेडिसीन है कॉलेरा में भी डायरिया और वोमिटिंग होता है और कॉलेरा समर सीजन में बहुत कॉमनली होते है तो केंफर में coldness of the body, बॉडी एकदम cold हो जाएगी, sinking sensation जैसे ऐसा लगा कि पिशन्ट का blood pressure down हो गया है उसका आप बोलो कि pulse low हो गये है उसके पेरों में दर्थ होता है तो जहां sinking sensation बहुत patient ऐसा लग रहा है कि कुछ अगर नई किया तो उसको जान का खत्रा हो जाता है तो और बोड़ी बहुत कोल्ड हो जाती है उसका मुझ ठंडा हो जाता है तंग ठंडी हो जाती है तो ऐसे केस में आप केमफर युश कर सकते हैं वेरेटन भी इस तरह के मेडिसीन है जहां पर आप युश कर सकते हो कॉलेरा में आर्सेनिक आल्ब ये दवाई भी सडन विकनेस और उसमें भी पूट्रीड स्मेल आती है और जब फूड पोईजनिंग की वज़े से डायरिया वोमिटिंग और साफ में फीवर हो वहां आप आर्सेनिक आल्ब यूश कर सकते हैं जैट्रोफा नम की दवाई है या तो बहुत और बी जो दवाई है वो आप इसमें समर्ड डायरियम ये यूश कर सकते हैं तो ये दवाई काफी यूश्फुल रहेगी थर्टी पावर में लेने से और फ्रिकुंडली पानी में लेने से बहुत अच्छे से यूश होने वाली ये दवाई है और बोड़ी को हैड्रेट रखना है बहुत सारा पानी पीना है मैं आशा रखता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा थैंक यू जरी मच करूं मैं आपको झाहन से प्काइब